आज आठ अगस्त को R B I की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी खत्म हो गई है और अगस्त पॉलिसी में repo rate को स्थिर रखा गया है, जो कि छह पॉइंट पाँच परसेंट है और ऐसा नौवीं बार हुआ है जब इन रेट्स को स्थिर रखा गया है। दो हज़ार अठारह के बाद सबसे ज्यादा ये रेट्स फिलहाल के लिए हैं। गवर्नर shaktikanta das की अध्यक्षता वाली मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी मीटिंग में शामिल छह मेंबर्स ने इन रेट्स को स्टेबल रखने पर फैसला लिया है। भारतीय सेंट्रल बैंक ने ब्याज दरों को स्थिर रखा है, लेकिन दूसरे देशों के सेंट्रल बैंकों की पॉलिसी मीटिंग में किस तरीके का रुख अपनाया जा रहा है, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। अगर हम सबसे पहले बात करें यू एस फेड की, तो अमेरिकी सेंट्रल बैंक फेडरल रिजर्व ने इकतीस जुलाई को ब्याज दरों पर ऐलान किया था। एफ ओ एम सी meeting में आठवीं बार ब्याज दरों को स्थिर रखा गया था, जो कि पाँच पॉइंट दो पाँच परसेंट से पाँच पॉइंट पाँच ज़ीरो परसेंट है। ब्याज दरों को लेकर एफ ओ एम सी के फैसले को लेकर वॉल स्ट्रीट का भी यही अनुमान था। इसके बाद आता है यूरोपियन सेंट्रल बैंक। जुलाई पॉलिसी में ब्याज दरों को इसने भी स्थिर रखा था। ई सी बी ने अठारह जुलाई को पॉलिसी मीटिंग में दरों को स्थिर रखने का फैसला किया। हालांकि महंगाई में लगातार गिरावट के चलते सितंबर में कटौती के संकेत दिए हैं। बी ओ ई यानी कि बैंक ऑफ इंग्लैंड की अगर हम लोग बात करें तो एक अगस्त को पॉलिसी मीटिंग में ब्याज दरों को घटाने का ऐलान किया गया है। चार साल में पहली बार दरों में कटौती की गई, जिसे रेट्स पाँच परसेंट पर आ गए हैं। पॉलिसी कमेटी में शामिल पांच में से चार मेंबर्स ने दरें घटाने पर अपनी सहमति जताई थी। बी ओ ई के गवर्नर एंड्रयू बेली ने कहा था कि कमेटी आगे के लिए सतर्क है। आपको बता दें कि अगस्त दो हज़ार तेईस से ब्याज दरें पाँच पॉइंट दो पाँच परसेंट पर बरकरार थी, जो कि सोलह साल का हाई था, लेकिन अब इसे बैंक ऑफ इंग्लैंड ने पांच परसेंट कर दिया है। अगला आता है बैंक ऑफ जापान। इकतीस जुलाई को पॉलिसी मीटिंग में यहां पर भी रेट घटाने का ऐलान किया गया था और इसके तहत दरों में ज़ीरो पॉइंट दो पाँच परसेंट की कटौती की गई थी। हालांकि शेयर मार्केट में तेज करेक्शन को देखते हुए डिप्टी गवर्नर ने कहा था कि अगर बाजार में अस्थिरता बरकरार रही तो ब्याज दरें घटाने का फैसला वापस भी लिया जा सकता है। इसके बाद आता है ऑस्ट्रेलिया का सेंट्रल बैंक। छह अगस्त को खत्म पॉलिसी मीटिंग में ब्याज दरों को होल्ड रखा गया था, जो कि चार पॉइंट तीन पाँच परसेंट पर है। इसके एक दिन पहले वाइल्ड मार्केट स्विंग देखने को मिला था, क्योंकि ग्लोबल इकोनॉमी में अरबों डॉलर स्वाहा हो गए थे, तो इसीलिए ब्याज दरों को होल्ड रखा गया। इसके बाद आता है बैंक ऑफ कनाडा। कनाडा के सेंट्रल बैंक ने अगस्त पॉलिसी में ब्याज दरों में कटौती का ऐलान किया। बैंक ऑफ कनाडा ने दरें पच्चीस बेसिस पॉइंट की कटौती की, जो कि अब घटकर चार पॉइंट पाँच परसेंट पर आ गई हैं। आपको बता दें कि ब्याज दरों में लगातार दूसरी बार कटौती की गई थी। बैंक ने कहा था कि अगर महंगाई में आगे गिरावट देखने को मिली तो दरें आगे और भी घट जाएंगी। हाल फिलहाल के लिए नौवीं बार आर बी आई ने भी repo rate को स्थिर रखा है, जो कि छह पॉइंट पाँच परसेंट पर है। तो इस वीडियो में इतना ही। सारे देशों के बैंकों ने जो जो फैसला लिया, जो जो रुख अपनाया, हमने आपको इस वीडियो में बताया। जानकारी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक करें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो GoodReturns के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।